हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। अगर हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज हम Geography का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं इस वीडियो में, जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन पार्ट टू वीडियो लेकर आया हूँ। ये अगर ऑल सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हो तो इसी चैनल पे कर सकते हैं। तो चले क्वेश्चन नंबर एक में, फ्यूजिमा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, आपका समय अभी से स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है जापान। जापान फ्यूजिमा देश का ज्वालामुखी पर्वत है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो में, एलिनो जलधारा का प्रकट होती है। आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है पेरू के तट पर एलिनो जलधारा का प्रकट होती है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में, काला सागर में लवणता की मात्रा कम होने का कारण है। आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है नदियों द्वारा स्वच्छ जल की आपूर्ति, इसका सही उत्तर है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में, उत्तरी गोलार्ध में जलमंडल का विस्तार का प्रतिशत कितना है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है साठ पॉइंट सात प्रतिशत उत्तरी गोलार्ध में जलमंडल की विस्तार प्रतिशत है। तो चलते क्वेश्चन नंबर पाँच में, महासागरीय गर्तों की सामान्यतः गहराई कितनी मीटर होती है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है पचपन सौ मीटर होती है गहराई महासागरीय गर्तों की। तो चलते क्वेश्चन नंबर छः में, किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, ये एग्जाम में भी आया था। आपका समय अभी से स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है पृथ्वी पर सूरज और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण ज्वार भाटा आता है। तो चलते क्वेश्चन नंबर सात में, गंगा नदी का डेल्टा किस प्रकार का है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, जरा बताएं इनमें से कौन सही होगा। आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है चपाका डेल्टा, गंगा नदी का डेल्टा प्रकार है। तो चलते क्वेश्चन नंबर आठ में, हिमालय की उत्पत्ति किस भूस्थिति से हुई है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड, जरा बताएं इनमें से कौन सही होगा। एग्जाम में ये बहुत आता है। चलते हैं।
जी हाँ, इसका राइट आंसर है टेथिस। टेथिस हिमालय की उत्पत्ति भूस्निति से हुई है। तो चलते क्वेश्चन नंबर नौ में, अंतर पर्वतीय पठार का उदाहरण नहीं है, इनमें से बताइए कौन नहीं है। आपके पास चार ऑप्शन है, आपके पास पाँच सेकंड। जी हाँ, इसका राइट आंसर है पेटागोनिया का पठार अंतर पर्वतीय पठार नहीं है। तो चलते क्वेश्चन नंबर दस में, निम्नलिखित पर्वतों में से कौन सा जर्मनी में अवस्थित है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है ब्लैक फॉरेस्ट पर्वतों में जर्मनी में अवस्थित है। तो चलते क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है कौन सी है? ये बार बार एग्जाम में आता है, इंटर के एग्जाम में Geography का ये क्वेश्चन, इसको सब रट लें। आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है आयन मंडल रेडियो तरंगों की परावर्तित करती है परत का। तो चलते क्वेश्चन नंबर बारह में, वायुमंडल में प्रो सॉरी ट्रोपोस्फेयर की ऊपर कौन सी परत पाई जाती है? जी हाँ, ट्रोपोस्फेयर। आपके पास चार ऑप्शन है। जी हाँ, इसका राइट आंसर है एस्ट्रोफेयर। जी हाँ, एस्ट्रोफेयर इसका सही उत्तर है। तो चलते क्वेश्चन नंबर तेरह में, व्यापारिक पवनों की परिघटना की किस कारण से होती है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड। ये सब क्वेश्चन को रट लें दोस्त, शायद एग्जाम में आ सकता है। तो आपका सेकंड चालू। जी हाँ, इसका राइट आंसर है ऊष्मा का संवहन संवहन परिघटना के कारण से होती है। तो चलते क्वेश्चन नंबर चौदह में, प्रति चक्रवात में वायु दाब कहाँ अधिक होता है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड। जरा बताएं इनमें से कौन सही होगा। आपका समय अभी से स्टार्ट होता है। जी हाँ, इसका राइट आंसर है केंद्र में। केंद्र में वायु दाब का अधिक होती है चक्रवात पर। तो चलते क्वेश्चन नंबर पंद्रह में, भूमि ध्यरेखीय प्रदेश में किस प्रकार की वर्षा होती है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड। आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है संवहनीय वर्षा। जी हाँ, संवहनीय वर्षा भूमध्य रेखीय होती है। तो चलते क्वेश्चन नंबर सोलह में, चंद्राकार बालू के टीलों को कहते हैं। आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है बरखान। बरखान चंद्रकार बालू के टीलों को कहते हैं। तो चलते क्वेश्चन नंबर सत्रह में, पिगो स्थलीय स्थलाकृति निम्न में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड। जरा बताएं इनमें से कौन सा होगा। आपका समय स्टार्ट।
जी हाँ, इसका राइट आंसर है परिहिमानी। परिहिमानी स्थलाकृत क्षेत्र में पाई जाती है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में, निम्न में से कौन सा गीजर भारत के बिहार प्रांत में स्थित है? आपके पास चार ऑप्शन है, सोचने के लिए पाँच सेकेंड, जरा बताएं इनमें से कौन सा होगा। आपका समय अभी से स्टार्ट होता है। जी हाँ, इसका राइट आंसर है सीताकुंड, भारत के बिहार प्रांत में स्थित है गीता गीजर। तो चलते क्वेश्चन नंबर 19 में, किलो कैलोरीमीटर से क्या मापा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड, आपका सेकेंड स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है ऊष्मा की मात्रा कैलोरीमीटर से मापा जाता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में, आखिरी और लास्ट सवाल, प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ के लेखक कौन है? आपके पास चार ऑप्शन है और सोचने के लिए पाँच सेकंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सबको रट ले भाई साहब, शायद एग्जाम में आ सकता है। आपका समय स्टार्ट। जी हाँ, इसका राइट आंसर है हेम्बोल्ट। हेम्बोल्ट इसका सही उत्तर है। अगर ऑल सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हो तो इसी चैनल पे वीडियो बना हुआ है, जाके तैयारी कर सकते हैं अच्छे से। जो एग्जाम में बार-बार आते हैं वो सब वीडियो बना देते हैं ऑल सब्जेक्ट का, एक one by one chapter by chapter पढ़ाते हैं। अगर मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा ऑल अदर सब्जेक्ट का भी हम पढ़ाते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। हमारा वीडियो देखने के लिए thank you.